प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार, एजुकेशन स्कूल यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। हम पढ़ रहे थे timeanddistance, जिसकी आठ क्लास पहले हो चुकी हैं, जिसमें हमने 64 क्वेश्चन सोल्व कर लिए थे। क्वेश्चन नंबर 65, साढ़े दस मिनट के अंतर पर दो तोपें एक ही जगह से दागी गई, लेकिन एक व्यक्ति ने जो कि रेलगाड़ी में उसी स्थान की ओर आ रहा है, उनकी आवाज़ों को 10 मिनट के अंतर पर सुनता है। यदि ध्वनि की गति 330 मीटर प्रति सेकंड हो तो रेलगाड़ी की गति किलोमीटर प्रति घंटा में होगी। भाई यहाँ पे कोई स्थान है, ये स्थान है, यहाँ से तोपें दागी गई हैं और कितने अंतराल से, दस एक बटा दो मिनट। इसको साधारण मिनट में बदलेंगे तो दो गुणा दस बीस और एक इक्कीस बटा दो मिनट। भाई पहली तोप छुड़ा दी, उसके साढ़े दस मिनट बाद दूसरी छुड़ा दी, लेकिन इधर से रेलगाड़ी आ रही है इसी स्थान की ओर रेलगाड़ी, और इस रेलगाड़ी में कोई व्यक्ति बैठा है, उसने पहली तोप को सुना, फिर दूसरी तोप को सुना, तो उसकी ध्वनि दस मिनट बाद सुनाई देती है। पहली तोप के छुड़ाने के दस मिनट बाद, लेकिन छुड़ाई गई है साढ़े दस मिनट बाद। तो इसको जल्दी क्यों सुनाई देती है? क्योंकि रेलगाड़ी भी गतिशील है, तो रेलगाड़ी कुछ दूरी कवर कर लेती है, इसलिए जल्दी उसको सुनाई देती है। तो रेलगाड़ी की चाल पूछा है, ठीक है। तो देखो समय, समय क्या दे रखा है, तोप का समय तो है इक्कीस बटा दो मिनट, ठीक है, और तोप की ध्वनि प्लस रेलगाड़ी भी चले, रेलगाड़ी साइड चले, तो समय कितना लगता है, दस मिनट, ठीक है, दस मिनट। तो उनका अनुपात कर लेंगे समय का, उस साइड जाएगा तो ये दो से गुणा हो जाएगा, ये हो जाएगा इक्कीस अनुपात बीस, ये समय का अनुपात है भाई। क्या मतलब इसका, यदि तोप की आवाज़ इक्कीस मिनट में उसको सुनाई देती है और तोप प्लस रेलगाड़ी, यदि, यदि रेलगाड़ी भी चले तो कितनी देर में सुनाई देती है, बीस मिनट में, इक्कीस और बीस, ठीक है। हम रेशो निकाल लिया इसका। चाल, चाल का अनुपात हमेशा विपरीत होता है समय के, तो क्या हो जाएगा बीस अनुपात इक्कीस। भाई तोप की ध्वनि की चाल है बीस और तोप की ध्वनि प्लस रेलगाड़ी की चाल दोनों की मिलाकर कितनी है, इक्कीस, और ये चाल दे रखी है, कितनी दे रखी है चाल, तीन सौ तीस मीटर पर सेकंड ध्वनि की चाल, ठीक है। वायु में ध्वनि की चाल कितनी दे रखी है, तीन सौ तीस मीटर पर सेकंड।
तो 20 अनुपात की वैल्यू कितनी है? 330 मीटर पर सेकंड। और एक अनुपात की वैल्यू निकालेंगे तो इसको 20 से भाग दे दो, 330 को 20 से भाग दे देंगे, कितना आएगा? तैंतीस बटा दो मीटर पर सेकंड, क्योंकि मीटर पर सेकंड में थी। ठीक है, अब निकालना क्या है? रेलगाड़ी की चाल। तो देखो अकेली ध्वनि की कितनी है तो 20, और दोनों को मिलाकर 21, तो इसका मतलब रेलगाड़ी की कितनी है? एक। तो रेलगाड़ी की चाल एक, एक है ना, और एक अनुपात की वैल्यू क्या है? तैंतीस बटा दो मीटर पर सेकंड। ठीक है भाई, गुणा एक से करो तो यही आएगा मान। निकालना किलोमीटर में, छोटे यूनिट से बड़ी यूनिट में जा रहे हैं, क्या करेंगे? गुणा में अठारह बटे पाँच, दो से कैंसिल करेंगे नौ, संयुक्त भिन्न में दे रखा है आंसर, तो गुणा कर दो, नौ तीन सत्ताईस, दो सत्ताईस और दो उनतीस बटा पाँच, पाँच से भाग दें कितना आ जाएगा? पाँच पाँच पच्चीस बचेगा चार, पाँच नहीं पैंतालीस बचेगा दो, उनसठ से ही दो बटा पाँच किलोमीटर पर आवर, ये रेलगाड़ी की चाल हो जाएगी। Option A. Question number sixty six, एक साइकिल सवार छः किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक सीधी सड़क पर चल रहा है और वह सड़क के किनारे स्थित बिजली के खंभे को गिनता है। वह कुल खंभों को 30 मिनट में पार कर जाता है। जितने भी खंभे हैं उनको 30 मिनट में पार कर जाता है। यदि दो लगातार खंभों के बीच की दूरी 25 मीटर हो तो बताइए उसने कुल कितने खंभों को पार किया। भाई ये दूरी है, इस तरह खंभे लगे हुए हैं, ठीक है, और स्पीड क्या दे रखी उसकी? 6 किलोमीटर पर आवर, और समय कितना लेता है? 30 मिनट, 30 मिनट। और उनके बीच की दूरी क्या बता रखी भाई? प्रत्येक खंभे के बीच की दूरी है 25 मीटर, 25 मीटर, 25 मीटर। तो भी देखो क्वेश्चन सिंपल है, लेकिन एक चीज में ध्यान रखना पड़ेगा, जितने भी पोलों की संख्या आएगी उसमें प्लस एक करना पड़ेगा, क्यों सीधी लाइन में ही। क्यों करना पड़ेगा? तो देखो पोल एक, दो, तीन, चार और पाँच, पांच पोल हो गए। बीच में देखो दूरी कितनी हुई? एक, दो, तीन और चार, क्योंकि पोल एक ज़्यादा होता है भाई, ठीक है, क्योंकि यहाँ से शुरू करेगा यहाँ तक पहुंचेगा, 25 मीटर दूरी तय की, लेकिन पोल कितनी हो गई? एक और एक दो, तो इसलिए एक पोल ज़्यादा होता है, जितने भी पोल आए उसमें प्लस एक कर दो। तो पहले निकालेंगे दूरी, क्या था? चाल गुणा समय, चाल क्या? छः किलोमीटर पर आवर और समय एक बटा दो घंटा, तो चाल गुणा समय तीस मिनट का आवर्स बनाएंगे तो साठ से भाग कर देंगे, यानी एक बटा दो, कितना हो जाएगा? तीन किलोमीटर, दूरी है तीन किलोमीटर, ठीक है। तो हमें निकालना पोल की संख्या, पोल की संख्या क्या हो जाएगी? कुल दूरी बटा एक पोल के बीच की दूरी प्लस एक। प्लस एक क्यों करते हैं? क्योंकि ये सीधी लाइन में हुई, ठीक है। तो कुल पोल की संख्या, कुल दूरी, बीच में दूरी देखो क्या है, 25 मीटर, इसको मीटर में बदल लेंगे तो 3 किलोमीटर को मीटर में बदलेंगे तो 3000 मीटर बटा दूरी कुल हो गई 3000 मीटर। दूरी बटा दो पोलों के बीच की दूरी या प्रत्येक पोल के बीच की दूरी, ठीक है, प्लस एक, क्योंकि एक पोल एक्स्ट्रा होता है पहले वाला, ठीक है। 25 से करेंगे एक, पच्चीस गुना पचास जीरो, एक सौ बीस प्लस एक, एक सौ इक्कीस पोल होंगे टोटल। तो ऑप्शन में आपको 120 भी मिलेगा, लेकिन ध्यान रखना क्योंकि यहाँ पोल दो हो जाते हैं और गैप एक ही होता है, इसलिए एक पोल हमेशा जुड़ता है जब ये सीधी लाइन में हो, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा option D. Question number 67, एक रेल यात्री सफर करते समय लाइन के बगल में प्राय प्रत्येक 50 मीटर की दूरी पर स्थित खंभे को गिनता है। बताएँ यदि ट्रेन की गति 45 किलोमीटर प्रति घंटा है तो 4 घंटे में कितने खंभों को पार करेगा। तो पहले निकालो कुल दूरी, तय की गई दूरी क्या हो जाएगा, चाल गुणा समय। चाल क्या है, 45 किलोमीटर पर आवर और समय 4 घंटे। क्या हो गई ये दूरी, किलोमीटर में है ये, ठीक है, इसको मीटर बना लो, 1000 से गुणा कर दिया, क्या हो गई, दूरी हो गई। तो हमें निकालना है पोलों की संख्या, तो यही निकाल लो, पोल या कुल पोल, चाल गुणा समय कर दिया, इसको मीटर में बदल दिया, ठीक है, इतनी टोटल दूरी होगी। और पोल की संख्या निकाल, निकालना हो तो क्या निकालेंगे, कुल दूरी बटा दो पोलों के बीच की दूरी कितनी है, 50 और प्लस एक। एक इसलिए जोड़ते हैं क्योंकि सीधी लाइन में ही एक एक्स्ट्रा हो जाता है पोल। 0 से 0, 5 से 9, नौ गुणा चार छत्तीस, छत्तीस गुणा सौ तीन हज़ार छः सौ प्लस एक, तीन हज़ार छः सौ एक पोल हो जाएंगे total. Option C. Question number 68, एक धावक वृत्ताकार पथ पर 8 किलोमीटर प्रति घंटा की दौड़ से चाल से दौड़ रहा है और वह एक चक्कर लगाने में 15 मिनट का समय लेता है। पथ के बगल में प्रत्येक 20 मीटर की दूरी पर पोल लगा है। धावक ने एक चक्कर में कुल कितने पोल को पार किया? वे अब की बार क्या है, पथ वृत्ताकार है और प्रत्येक 20 मीटर पे पोल लगा हुआ है, तो भाई इसमें एक एक्स्ट्रा नहीं जोड़ेंगे। क्यों नहीं जोड़ेंगे? देखो वे प्रत्येक 20 मीटर पे, यहाँ भी 20, यहाँ भी 20, प्रत्येक में 20 मीटर का गैप है। पहले पोल देखो कितने हैं, यहाँ से काउंट करो, 1 2 3 4 5 6 7 8, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, 8 पोल हैं। तो देखो गैप कितने बनेंगे बीच में, 1 2 3 4 5 6 7 8। अब की बार जितने पोल होंगे उतना ही गैप होगा, इसलिए कुल दूरी बटा दो पोलों के बीच की दूरी, पोलों की संख्या आ जाएगी। तो कुल दूरी निकालने के लिए चाल गुणा समय, पहले दूरी निकाल ही लो, दूरी बराबर चाल गुणा समय। चाल क्या है 8 किलोमीटर पर आवर और समय 15 मिनट, सेकंड में कर लो इसको, या आवर्स में बदलोगे तो 60 से भाग कर दो, ठीक है, चार चार से दो, यानी 2 किलोमीटर की दूरी उसने तय की। मीटर में बदलेंगे तो क्या हो जाएगा 2000, ठीक है। पोल की संख्या निकालनी है, कुल पोल, तो कुल दूरी बटा दो पोलों के बीच की दूरी, कितनी दो पोलों के बीच की दूरी 20 मीटर, ठीक है। 0 से 0 कैंसिल, 2 से 100 बार में, तो पोल कितने हो जाएंगे 100। अब की बार एक मत जोड़ देना क्योंकि अब पथ वर्ताकार है, दोनों टाइप के क्वेश्चन करवा दिए हैं कि ऑप्शन में देखो 100 भी है, 101 भी है, एक घटा के भी है। ये प्रीवियस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, तो इसलिए ऑप्शन में हर संख्या मिलेगी इस टाइप की, ध्यान रखना। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 69, एक व्यक्ति 61 किलोमीटर की दूरी को, दूरी का कुछ भाग पैदल 4 किलोमीटर प्रति घंटा की घंटा से तथा शेष भाग साइकिल द्वारा 9 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय करता है। यदि उसे कुल 9 घंटे लगे हैं, उसके द्वारा पैदल तय की गई दूरी बताएं। मैं दूरी क्या दे रखी है, कुल दूरी दे रखी है 61 किलोमीटर और समय दे रखा है कुल 9 घंटे, ठीक है। चलता कैसे है, पैदल भी चलता है और साइकिल से भी चलता है, कुछ दूरी पैदल कुछ साइकिल से। चाल क्या, पैदल से चलता है तो चाल है 4 किलोमीटर पर आवर और साइकिल से चलता है तो 9 किलोमीटर पर आवर। ये सब क्वेश्चन में दे रखा है अभी, ठीक है। अब देखो भाई, पैदल चलता 4 की स्पीड से, साइकिल से 9 की स्पीड से, तो इसमें हम रूल ऑफ एलिगेशन लगाएंगे। एलिगेशन का नियम कैसे लगाएंगे देखो, समय कितना है टोटल 9 घंटे। एक बार यूं मान लो कि पूरी दूरी पैदल चलकर तय, तय करता है वो, तो 4 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलता है तो 9 घंटे में कितना जाएगा, 9 गुणा 4 36 किलोमीटर।
ठीक है, फिर मान लिया हमने कुल दूरी कुल समय वो चलता साइकिल से नौ किलोमीटर पर आवर, तो नौ घंटे में जाएगा नौ गुणा नौ इक्यासी किलोमीटर। तो दूरी न तो छत्तीस किलोमीटर तय की न इक्यासी की, कितनी तय की है इकसठ किलोमीटर, तो बीच में रखेंगे। अब जो भी रेशियो आएगा वो समय का आ जाएगा भाई। ठीक है, इकसठ में से इक्यासी घटाएंगे बीस, और इकसठ में से छत्तीस घटाएंगे पच्चीस, पाँच से कैंसिल कर देंगे चार और पाँच से पाँच। समय का अनुपात है, लिए गए समय का अनुपात चार अनुपात पाँच, टोटल कितना अनुपात में नौ, और नौ अनुपात कुल समय दे क्या रखा है नौ घंटे, नौ अनुपात की वैल्यू नौ घंटे, एक अनुपात की वैल्यू एक घंटा। ठीक है, तो इसका कितना हो जाएगा, एक से गुणा करेंगे सेम संख्या चार, और ये हो जाएगा पाँच घंटे। अब क्या निकालना हमें, दूरी, कौन सी, पैदल तय की गई दूरी। तो पैदल दूरी तय करने में समय कितना लिया है चार घंटे, और चाल क्या है चार किलोमीटर पर आवर। तो दूरी गुणा, दूरी निकालनी है तो चाल गुणा समय, चार गुणा चार सोलह किलोमीटर, सोलह किलोमीटर पैदल चला। साइकिल से पूछे तो पाँच गुणा नौ पैंतालीस किलोमीटर, पैंतालीस और सोलह जोड़ेंगे तो इकसठ किलोमीटर। ठीक है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, एक व्यक्ति ने 130 किलोमीटर की यात्रा 18 घंटे में तय की। उसने यात्रा का कुछ भाग 5 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से पैदल और यात्रा का शेष भाग 9 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से साइकिल से तय किया। उसने कितनी दूरी साइकिल से तय की? सेम क्वेश्चन है, देख लो एक और प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी। वे दूरी दे रखी है 130 किलोमीटर, समय दे रखा है टोटल 18 घंटे। ठीक है, चाल रखता है वो पैदल चलता है तो 5 किलोमीटर पर आवर इसकी स्पीड से चलता है पैदल, और 9 किलोमीटर पर आवर इसकी स्पीड से चलता है वो साइकिल से। रूल ऑफ एलिगेशन लगाएंगे। देखो मान लो 18 घंटे वो चला है पैदल, तो कितनी दूरी तय करेगा, चाल गुणा समय, 18 गुणा 5 90 किलोमीटर। साइकिल से चला है तो 9 गुणा 18 एक सौ बासठ किलोमीटर, लेकिन वो न तो 90 किलोमीटर चला ना एक सौ बासठ किलोमीटर, दूरी तय की 130 किलोमीटर, बीच में रखेंगे।
जो रेशियो आएगा वो किसका आएगा? समय का। एक सौ बासठ में से तीस घटाएंगे बत्तीस, एक सौ तीस में से नब्बे घटाएंगे चालीस, चार से कैंसिल हो जाएगा आठ से, आठ से चार और आठ से पाँच, तो समय का अनुपात है चार अनुपात पाँच। टोटल जोड़ेंगे चार और पाँच नौ, अनुपात नौ की वैल्यू कितनी दे रखी है? अठारह घंटे, एक अनुपात की वैल्यू दो घंटे, तो समय हो जाएगा चार गुणा दो आठ घंटे, ये दूरी तय करने में लगा, और पाँच गुणा दो दस घंटे वो चला साइकिल से। पूछा है साइकिल से तय दूरी, तो साइकिल से तय दूरी निकालेंगे तो चाल गुणा समय, चाल क्या है नौ किलोमीटर पर आवर, समय दस घंटे, तो नौ गुणा दस नब्बे किलोमीटर की दूरी साइकिल से तय की। Option D. Question number seventy one, एक धावक अपनी वास्तविक चाल में तीन किलोमीटर प्रति घंटा की कमी कर देता है। जो भी उसकी चाल है वास्तविक उसमें तीन किलोमीटर प्रति घंटा की कमी कर देता है, तो वह अपने गंतव्य स्थान पर तीन घंटे देरी से पहुंचता है। भी जो रियल पहुंचता था रोजाना की तरह उससे तीन घंटे लेट पहुंचता है। जब वह अपनी वास्तविक चाल में दो किलोमीटर प्रति घंटा की वृद्धि कर देता है तो वह एक घंटे पहले पहुंच जाता है। तो उसकी वास्तविक चाल कितनी है? देखो भाई, इसको मैं ट्रिक से बता देता हूँ आपको, वैसे एक्स मान के निकालोगे तो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगा क्वेश्चन ये, ठीक है, तो इसलिए ट्रिक से करेंगे इसको। कैसे करेंगे? चाल दे, पहले क्या दे रखा है वास्तविक चाल में कमी, तो लिख लो वास्तविक चाल में कमी, और एक दे रखा वास्तविक चाल में, वास्तविक चाल में वृद्धि। कितनी कमी करता है पहले? तीन किलोमीटर, और वृद्धि करता है दो किलोमीटर। समय भी देखो क्या प्रभाव पड़ता है भाई। भाई जब वास्तविक चाल में तीन किलोमीटर प्रति घंटा की कमी कर देता है तो वह तीन घंटे देरी से पहुंचता है, यानी जो समय लगता था उसको उससे तीन घंटे ज़्यादा लेता है, प्लस तीन। और जब अपनी चाल वास्तविक चाल से दो किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा देता है तो समय पे क्या प्रभाव पड़ता है, वो जो भी समय लगता था पहुंचने में उससे एक घंटे पहले पहुंच जाता है। इसको घटा देंगे, उस समय से कम है, ये उस समय से तीन घंटे ज़्यादा है। फिर क्या करेंगे, इनकी क्रॉस गुणा कर दो भाई, तीन गुणा दो छः, ठीक है, और तीन गुणा एक तीन, चिन्ह प्लस माइनस नहीं रखेंगे, ठीक है, खाली गुणा करेंगे, चिन्ह से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। फिर इनका अंतर करेंगे, कितना जाएगा तीन, ठीक है, अब निकालने का तरीका क्या होता है भाई, चाल ट्रिक क्या होगी, चाल वास्तविक चाल में कमी और वास्तविक चाल में वृद्धि का गुणनफल, वास्तविक चाल में कमी और वास्तविक चाल में वृद्धि का गुणनफल, यानी तीन गुणा दो बटा में तिरछी गुणा का अंतर, तिरछी गुणा कर दी हमने और इनका अंतर कितना है तीन, और गुणा में समय का अंतर, समय का अंतर देखो कितना है, एक तीन घंटे बाद और एक एक घंटा पहले, इनका अंतर करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये माइनस में एक है, ये प्लस में तीन है, अंतर हो जाएगा चार घंटे, तो गुणा में चार। ठीक है, तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, चार गुणा दो आठ किलोमीटर पर आवर उसकी वास्तविक चाल हुई। ठीक है, option D. Question number seventy two, एक बंदर एक पैंतालीस मीटर लंबे खंभे पर चढ़ रहा है, वह एक मिनट में तीन मीटर चढ़ता है और दूसरे मिनट में एक मीटर नीचे फिसल जाता है। यही प्रक्रिया चलती रहे तो बंदर कितने समय में खंभे के शिखर पर पहुंचेगा? भाई पहले मिनट में क्या करता है वो, मान लो कोई पोल है, ठीक है, एक बंदर चढ़ता है, पहले मिनट में क्या करता है वो, एक मिनट में तीन मीटर चढ़ता है, लेकिन अगले मिनट में, अगले मिनट में क्या करता है वो, एक मीटर नीचे आ जाता है, एक मीटर। ठीक है, यानी एक मिनट पहले मिनट में तीन मीटर चढ़ता है और दूसरे मिनट में या अगले मिनट में, या अगले मिनट में लिख लो, एक मिनट में, अगले एक मिनट में एक मीटर नीचे आ जाता है। तो देखो भाई समय कितना गया, एक और एक दो मिनट, दो मिनट में तीन मीटर चढ़ा था, एक मीटर वापस आ गया, कितना चढ़ा टोटल दो मीटर, यानी दो मिनट में दो मीटर चढ़ता है वो, तो एक मिनट में कितना हुआ एक मीटर। टोटल लंबाई कितनी पोल की पैंतालीस मीटर। तो यहाँ शिखर पर कितने समय में पहुंच जाएगा? तो वे देखो आप तो ये सोचोगे दो मिनट में दो मीटर, तो पैंतालीस मिनट में पैंतालीस मीटर, गलत हो जाएगा क्वेश्चन, क्योंकि आपको देखना है, क्योंकि जब लास्ट में ऊपर चला जाएगा तो नीचे क्यों आएगा फिर वो, ठीक है। तो देखो क्या करेंगे, जो अधिकतम लंबाई हो पोल की उसमें से एक मिनट में चढ़ने की जितनी प्रक्रिया करता है वो घटा देंगे, यानी कितनी एक मिनट में तीन, तो एक बार तीन इसमें से घटा देंगे, क्या बचेगा बयालीस, एक बार वैसे लिख लो बयालीस, तो बयालीस मीटर तक देखो कितने समय में चढ़ जाएगा। तो जब वो बयालीस पे पहुंच जाएगा तो अगले मिनट में तो ऊपर चला जाएगा सीधा, ठीक है। तो देखो दो मिनट में दो मीटर, हमें ले जाना बयालीस तक, तो किससे गुणा करें इक्कीस से, इक्कीस गुणा दो बयालीस मीटर, और समय हो जाएगा इक्कीस गुणा दो बयालीस मिनट।
यानी बयालीस मिनट में बयालीस मीटर। अगले एक मिनट में क्या करेगा वो, कितना चढ़ता है, तीन मीटर, तो इसमें तीन जोड़ दो, कितना हो जाएगा, पैंतालीस मीटर। अब तो ऊपर चला जाएगा वो, तो वापसी क्यों आएगा, तो कितना समय हो जाएगा, तिरतालीस मिनट, बयालीस और एक तिरतालीस मिनट। ठीक है, या यूं मानो यदि ये तिरतालीस जाता है, चौवालीस जाता तो वहां तक भी ले जाते, लेकिन सीधा डायरेक्ट यहां तक नहीं ले जाएंगे। ठीक है, क्योंकि एक मिनट में जो प्रक्रिया अधिकतम होती है वो इसमें से एक बार घटा लेंगे। ठीक, तो हमारा आंसर हो जाएगा तिरतालीस मिनट, ऑप्शन बी। इसी के साथ हमारा ये टॉपिक कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगली क्लास में नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।